हेलो स्टूडेंट, मैं डॉक्टर लेखपाल सिंह। हम पढ़ रहे थे VETERINARY PHARMACOLOGY। <clears throat> बच्चों आज की क्लास में आज की क्लास में हम पढ़ेंगे कीमोथेरेपी। क्या पढ़ेंगे? एक नया टॉपिक है कीमोथेरेपी। ठीक है, तो सबसे पहले बात करें बच्चों कीमोथेरेपी का मतलब क्या है, क्या कीमोथेरेपी किसे कहते हैं। ठीक है, हाँ, तो देखो शब्द के इस शब्द को देखेंगे, कीमो प्लस थेरेपी। क्या है? Chemo plus therapy. Chemo का मतलब होता है केमिकल, कीमो मतलब केमिकल और थेरेपी मतलब उपचार। तो केमिकल्स का उपयोग करके, हैं, केमिकल मतलब रसायन, रसायनों का उपयोग करके बीमारियों का उपचार करना कीमोथेरेपी कहलाता है। क्या कहलाता है? कीमोथेरेपी। भाई कीमो शब्द का मतलब क्या है? कीमो का शब्द का मतलब है केमिकल। क्या है? केमिकल। ठीक है, और थेरेपी का मतलब होता है उपचार। क्या करना? उपचार करना। और केमिकल मतलब क्या हो गया? रसायन। क्या हो गया? रसायन हो गया। ठीक है, तो <clears throat> रसायनों का उपयोग करके किसी बीमारी का उपचार करना कीमोथेरेपी कहलाता है। क्या कहलाता है? कीमोथेरेपी कहलाता है। तो क्या हो गया बच्चों, देखेंगे <clears throat> परिभाषा क्या हो गई, रसायनों का उपयोग करके, क्या हो गई? रसायनों का उपयोग करके, क्या करके? रसायनों का उपयोग करके बीमारी का उपचार करना, बीमारी का उपचार करना। ठीक है, रसायनों का उपयोग करके बीमारी का उपचार करना कीमोथेरेपी कहलाता है। क्या कहलाता है? कीमोथेरेपी कहलाता है। ठीक है, तो <clears throat> रसायनों का उपयोग करके बीमारियों का उपचार करना क्या कहलाता है? कीमोथेरेपी कहलाता है। ठीक है, तो बहुत सारे रसायन जो हैं उनका उपयोग या दवाइयों का उपयोग किसमें किया जाता है? बीमारियों के उपचार में किया जाता है। ठीक है, तो ये अलग ही एक ब्रांच है फार्माकोलॉजी की, बहुत बड़ी ब्रांच है। तो <clears throat> इसमें एक क्वेश्चन पूछा जाता है, फादर ऑफ कीमोथेरेपी कौन थे? ठीक है, तो कीमोथेरेपी के पिता, क्या कीमोथेरेपी के पिता के जनक, ठीक है, जिन्होंने कीमोथेरेपी शब्द दिया था, कीमोथेरेपी के जनक कौन है? तो याद रखना बच्चों, कीमोथेरेपी के जनक थे पॉल ईयरलिच। कौन है? पॉल ईयरलिच जो हैं वो कीमोथेरेपी के जनक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? कीमोथेरेपी के जनक कहलाते हैं। पॉल ईयरलिच ये वैज्ञानिक ने सबसे पहले एक रसायन की खोज की थी और उस रसायन का उपयोग इन्होंने बीमारियों के उपचार में किया था। ठीक है, कौन सा रसायन था? ठीक है, सर्वप्रथम इन्होंने क्या खोजा था? सर्वप्रथम खोज, इन्होंने सर्वप्रथम किसकी खोज की थी? एक रसायन की, एक डाई, एक डाई का उपयोग किया था बीमारियों के उपचार में। वो उस डाई का नाम है मिथाइलिन ब्लू। क्या है? Methylene blue.
सर्वप्रथम इन्होंने मिथाइलिन ब्लू नामक एक डाई का, डाई की खोज की थी और मिथाइलिन ब्लू का इन्होंने कई सारी बीमारियों में उपचार के लिए इसका उपयोग किया था। ठीक है, इसलिए इन्होंने मिथाइलिन ब्लू को रसायनों का मैजिक बुलेट कहा। क्या कहा इन्होंने? रसायनों का, रसायनों का मैजिक बुलेट। रसायनों का मैजिक बुलेट किसको कहा गया? कि रसायनों का मैजिक बुलेट है, ये एक ऐसा रसायन है जो कहीं भी किसी भी बीमारी में काम आ रहा था। सब प्रथम इन्होंने इस रसायन की खोज की थी, मिथाइलिन ब्लू डाई की, जिसका उपयोग इन्होंने बीमारियों में किया। ठीक है, तो इन्होंने कहा ये रसायनों का क्या है, सारे रसायनों का मैजिक बुलेट है, कई सारी बीमारियों के उपचार कर सकता है। ठीक है, तो कीमोथेरेपी के जनक कौन थे? पॉल ईयरलिस थे। सर्वप्रथम इन्होंने किसकी खोज की? मिथाइलिन ब्लू की खोज की, और मिथाइलिन ब्लू को इन्होंने क्या कहा? रसायनों का मैजिक बुलेट कहा। ठीक है, तो कीमोथेरेपी, कीमो मतलब केमिकल, रसायन, थेरेपी मतलब उपचार। रसायनों का उपचार करके, रसायनों का उपयोग करके बीमारियों का, बीमारी का उपचार करना कीमोथेरेपी कहलाता है। कीमोथेरेपी के जनक पॉल ईयरलिस थे। सर्वप्रथम इन्होंने मिथाइलिन ब्लू की खोज की, एक रसायन की, जिसको इन्होंने रसायनों का मैजिक बुलेट कहा। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे कीमोथेरेपिक एजेंट। कौन कौन से कीमोथेरेपिक एजेंट हैं, कौन कौन से रसायन हैं जिनका उपयोग बीमारियों के उपचार में किया जाता है। ठीक है, कौन कौन से रसायन हैं जिनका उपयोग किसमें किया जाता है, बीमारियों के उपचार में किया जाता है। तो सबसे पहले है इसमें एंटीबायोटिक औषधि। क्या है? एंटीबायोटिक औषधि, या इनको क्या बोलते हैं? प्रतिजैविक औषधि। क्या बोलते हैं? प्रतिजैविक औषधि, इन्हीं का नाम है एंटीबायोटिक औषधि, या इन्हीं को क्या बोलते हैं? प्रतिजैविक औषधि। अब एंटीबायोटिक औषधि क्या होती है? एंटीबायोटिक औषधि वे औषधि जो सूक्ष्म जीवों से प्राप्त होती हैं तथा सूक्ष्म जीवों के खिलाफ ही कार्य करती हैं, एंटीबायोटिक औषधि या एंटीबायोटिक या प्रतिजैविक कहलाती हैं। क्या ऐसी औषधि जो सूक्ष्म जीवों से प्राप्त होती हैं और सूक्ष्म जीवों के ही खिलाफ कार्य करती हैं, सूक्ष्म जीव से ही बनती हैं और सूक्ष्म जीव को ही मारती हैं। ठीक है, क्या कहलाती हैं? एंटीबायोटिक या प्रतिजैविक औषधि कहलाती हैं। एंटी फंगल औषधि वे औषधि जो फंगस या कवक को मारती हैं या उसके खिलाफ कार्य करती हैं, एंटी फंगल औषधि कहलाती हैं। एंटी प्रोटोजोअल औषधि, क्या बच्चों? एंटी प्रोटोजोअल औषधि जो प्रोटोजोआ के खिलाफ कार्य करती हैं, किसके खिलाफ?
ऐसी औषधि जो प्रोटोजोआ के खिलाफ कार्य करती हैं एंटी प्रोटोजोअल औषधि कहलाती हैं। एंटी हेलमिंथिक औषधि, ऐसी औषधि जो हेलमिंथ, हेलमिंथ क्या होते हैं, पैरासाइट होते हैं, हेलमिंथिक के खिलाफ काम करती हैं, एंटी हेलमिंथिक औषधि कहलाती हैं। एंटीवायरल औषधि, ऐसी औषधि जो वायरस के खिलाफ या वायरस को मारती हैं, एंटीवायरल औषधि कहलाती हैं। एंटीबायोटिक औषधि, वे औषधि जो सूक्ष्म जीवों से प्राप्त होती हैं तथा सूक्ष्म जीव को ही मारती हैं, एंटीबायोटिक औषधि। जो फंगस या कवक को मारती हैं, एंटीफंगल औषधि। जो प्रोटोजोआ को मारती हैं, एंटी प्रोटोजोअल औषधि। जो हेलमिंथिक को मारती हैं, एंटी हेलमिंथिक औषधि। और जो वायरस को मारती हैं वो एंटीवायरल औषधि कहलाती है। कोई दिक्कत नहीं है, नाम के सामने लिख रहा है यार एंटी, उसको मारती हैं बस, उसके आगे उसको किसको मारती हैं, प्रोटोजोआ को, तो एंटी प्रोटोजोअल औषधि। नेक्स्ट देखेंगे बच्चों, सबसे पहले हम बात करेंगे एंटीबायोटिक्स की। किसकी? एंटीबायोटिक्स। तो एक शब्द होता है एंटीबायोटिक्स और एक होता है एंटीबैक्टीरियल, ठीक है। तो एक एंटीबायोटिक्स होता है और एक क्या होता है, एंटीबैक्टीरियल। यहाँ बात करें कि एंटीबायोटिक्स किसे कहते हैं और एंटीबैक्टीरियल किसे कहते हैं। तो एंटीबायोटिक्स का मतलब क्या है, तो हमने बताया वे औषधि, वे औषधि जो सूक्ष्म जीव से प्राप्त होती हैं, सूक्ष्म जीवों से प्राप्त होती हैं, वे औषधि जो सूक्ष्म जीवों से प्राप्त होती हैं तथा किसके खिलाफ काम करती हैं, तथा सूक्ष्म जीवों के खिलाफ कार्य करती हैं, क्या कहलाती हैं, एंटीबायोटिक्स कहलाती हैं, ठीक है। हाँ, तो वे औषधि जो सूक्ष्म जीवों से प्राप्त होती हैं तथा सूक्ष्म जीवों के खिलाफ ही कार्य करती हैं, क्या कहलाती हैं, एंटीबायोटिक्स कहलाती हैं। भाई सूक्ष्म जीवों से बनेंगी, सूक्ष्म जीव जैसे जीवाणु से, फंगस से, है ना, किसी से बनती हैं और उनको मारती हैं। और एंटीबैक्टीरियल, एंटीबैक्टीरियल औषधि क्या है, वे औषधि, वे औषधि जो कहाँ बनाई जाती हैं, जो ये बोल सकते हैं वे औषधि जो <clears throat> किसी से भी प्राप्त हो सकती हैं या लैब से, लैब में बनाई जाती हैं तथा, तथा बैक्टीरिया के खिलाफ काम करेंगी हैं, तथा जीवाणुओं के खिलाफ कार्य करती हैं, एंटीबैक्टीरियल औषधि कहलाती हैं। वे औषधि जो सूक्ष्म जीवों से बनती हैं, सूक्ष्म जीवों को मारती हैं, एंटीबायोटिक। वे औषधि जो लैब में बनाई जाती हैं तथा सिर्फ जीवाणु को मारती हैं, बैक्टीरियल, बैक्टीरिया मतलब जीवाणु, तो जीवाणु को मारती हैं। अब एग्जाम्पल कौन कौन सी एंटीबायोटिक हैं, तो एंटीबायोटिक कौन कौन सी होती हैं, जैसे हमने एक क्लास में पढ़ा है कि कौन सी औषधि किससे प्राप्त होती है, है? तो जैसे हमने पढ़ा है पेनिसिलिन, पेनिसिलिन जो है सूक्ष्म जीवों से ही प्राप्त होती है, एक कवक फंगस से प्राप्त होती है पेनिसिलियम नोटेटम, और पेनिसिलिन जो है वो जीवाणुओं को मारती है, ठीक है। जैसे हमने पढ़ा ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन है, जैसे जेंटामाइसिन, कौन सी, जेंटामाइसिन। जैसे हमने पढ़ा स्ट्रेप्टोमाइसिन, ये हम एक क्लास में पढ़ चुके हैं, ये किससे प्राप्त होती है, स्ट्रेप्टोमाइसिन। तो ये सारी औषधि जो हैं वो सूक्ष्म जीवों से प्राप्त होती हैं और किसको मारती हैं, जीवाणुओं को मारती हैं। तो क्या है, ये एंटीबायोटिक्स हैं। बात करें इधर कि एंटीबैक्टीरियल, तो एंटीबैक्टीरियल में सल्फा ड्रग कौन सी है, सल्फा ड्रग, जितनी भी सल्फा, जैसे सल्फा डिमिडीन है, सल्फा मेराजीन है, ये सब क्या है, सल्फा ड्रग है, जिनमें नाम के आगे सल्फा लगा होता है, ठीक है। ये एंटीबैक्टीरियल लैब में बनाई जाती हैं तथा जीवाणु को मारती हैं। ट्राईमेथोप्रिम, कौन सी, ट्राईमेथोप्रिम, ट्राईमेथोप्रिम हो गई। और, और हो गई इनरोफ्लॉक्सासिन, जिनको क्या बोलते हैं, क्विनोलोन्स। क्विनोलोन्स, क्विनोलोन्स में कौन सी आती हैं, दो आती हैं, इनरोफ्लॉक्सासिन, इनरोफ्लॉक्सासिन और सिप्रोफ्लॉक्सासिन, सिप्रोफ्लॉक्सासिन। ये दोनों औषधि जो हैं क्विनोलोन्स कहलाती हैं और दोनों ही कैसी हैं, एंटीबैक्टीरियल हैं। तो sulpha drug, trimethoprim, quinolones, quinolones में इनरोफ्लॉक्सासिन और सिप्रोफ्लॉक्सासिन, ये दोनों जो हैं वो एंटीबैक्टीरियल औषधि हैं। तो एंटीबायो-, एंटीबायोटिक क्या है और एंटीबैक्टीरियल क्या है, बिल्कुल क्लियर, ठीक है। जो सूक्ष्म जीवों से प्राप्त होती हैं, सूक्ष्म जीव को मारती हैं, कौन सी हैं, ये है। जो लैब में बनाई जाती हैं तथा बैक्टीरिया को मारती हैं, वो ये है।
नेक्स्ट बात करें एंटीबायोटिक्स की। किसकी बात करेंगे? एंटीबायोटिक्स के प्रकार। एंटीबायोटिक्स क्या हैं? तो जो सूक्ष्म जीवों से प्राप्त होती हैं और सूक्ष्म जीवों को ही मारती हैं, एंटीबायोटिक्स कहलाती हैं या प्रतिजैविक कहलाती हैं। दो प्रकार की होती हैं बच्चों ये, एक होती है बैक्टीरियोस्टैटिक, एक होती है बैक्टीरियोसाइडल। मतलब क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट परिभाषा है बच्चों, याद रखना, क्वेश्चन आएगा। बैक्टीरियोस्टैटिक किसे कहते हैं, बैक्टीरियोसाइडल किसे कहते हैं? बैक्टीरियोस्टैटिक का मतलब है जो जीवाणुओं की वृद्धि को रोकती हैं, वे एंटीबायोटिक्स, वे एंटीबायोटिक्स जो जीवाणुओं की वृद्धि को रोकती हैं, जीवाणु को बोलती हैं भाई बस इतना ही, आगे मत बढ़ना, ज़्यादा फैलाए मत अपने आप को, जितना है उतना ही रहे, जीवाणुओं की वृद्धि को रोकती हैं। और बैक्टीरियोसाइडल जो जीवाणु को मारती हैं, वे एंटीबायोटिक जो जीवाणु को मारती हैं, हैं? ये ये तो वृद्धि को रोकेंगी, मारेंगी नहीं कि भाई बस ठीक है अब ज़्यादा नहीं बढ़ना है तेरे को। बैक्टीरियोसाइडल अच्छा सीधा जाएंगी जीवाणु को मार देंगी, है ना। तो जो जीवाणु की वृद्धि को रोकती हैं बैक्टीरियोस्टेटिकल, और जो जीवाणु को मारती हैं, किल करती हैं, वो बैक्टीरियोस्टैटिक, ठीक है। तो वे एंटीबायोटिक या वे प्रतिजैविक, वे एंटीबायोटिक जो जो जीवाणु की वृद्धि को रोकती हैं, क्या कहलाती हैं? बैक्टीरियोस्टैटिक कहलाती हैं। और वे एंटीबायोटिक जो जीवाणु को नष्ट नष्ट करती हैं या किल करती हैं, किल करती हैं, बैक्टीरियोसाइडल कहलाती हैं। तो वो जो जीवाणु की वृद्धि को रोकती हैं बैक्टीरियोस्टैटिक, जो जीवाणु को सीधा ही डुशुम मार दिया, बैक्टीरियोसाइडल। अब क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि बैक्टीरियोस्टैटिक कौन कौन सी एंटीबायोटिक हैं और बैक्टीरियोसाइडल कौन सी हैं। तो एग्जाम्पल की बात करेंगे कौन सी जो है बैक्टीरियोस्टैटिक है। तो क्लियर कट एग्जाम्पल ये जो है मैं स्टार लगा रहा हूँ, यहाँ क्वेश्चन पूछा जाएगा ये कौन सी बैक्टीरियोस्टैटिक है और कौन सी बैक्टीरियोसाइडल है, कौन सी औषधि हैं जो जीवाणु की वृद्धि को रोकती हैं और कौन सी हैं जो मारती हैं, कौन सी एंटीबायोटिक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पढ़ेंगे, सबसे पहले सल्फा ड्रग, कौन सी?
सबसे पहले यहाँ पढ़ेंगे हम सल्फा। जितनी भी सल्फा ड्रग हैं, है ना, सल्फा डिमिडीन, सल्फा मेराजीन, है ना, ये जो है क्या करेंगी, सल्फा ड्रग जीवाणु की वृद्धि को रोकती हैं। एक आती है ट्राईमेथोप्रिम, कौन सी? ट्राईमेथोप्रिम। ट्राईमेथोप्रिम भी क्या करती है? ट्राईमेथोप्रिम भी जीवाणु की वृद्धि को रोकती है। तीसरी है टेट्रासाइक्लिन, कौन सी है? टेट्रासाइक्लिन। टेट्रासाइक्लिन भी क्या करती है? जीवाणु की वृद्धि को बच्चों, टेट्रासाइक्लिन जो है जीवाणु की वृद्धि को रोकती है, मतलब बैक्टीरियोस्टेटिक है। कैसी है बच्चों? बैक्टीरियोस्टेटिक है, ठीक है। अब टेट्रासाइक्लिन में कई सारी होती हैं, जैसे ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन, क्लोर टेट्रासाइक्लिन, ठीक है, तो वो नहीं बताएंगे हम, है ना, कि बहुत सारी हो गई टेट्रासाइक्लिन में। हाँ, नेक्स्ट देखेंगे क्लोरम, टेट्रासाइक्लिन बाद में पढ़ाएंगे जब इनको बता देंगे ना। क्लोरमफेनिकॉल कौन सी है? क्लोरमफेनिकॉल, है ना। चौथी कौन सी हो गई? क्लोरमफेनिकॉल। आगे इसके नीचे यहाँ लिखेंगे चौथे के बाद पांचवी, इरिथ्रोमाइसिन। कौन सी हो गई? इरिथ्रोमाइसिन, ठीक है, इरिथ्रोमाइसिन हो गई, इरिथ्रोमाइसिन हो गई। नेक्स्ट है लिंकोमाइसिन, कौन सी है? लिंकोमाइसिन। और एक है टाइलोसिन, कौन सी है? टाइलोसिन, ठीक है। ये सारी औषधि जो है बच्चों क्या करती हैं? बैक्टीरिया जीवाणु की वृद्धि को रोकती हैं, बैक्टीरियोस्टेटिक है। कौन कौन सी? Sulpha drug, trimethoprim, tetracycline, chloramphenicol, ठीक है। Sulpha, trimethoprim, tetracycline, chloramphenicol, erythromycin, lincomycin और टाइलोसिन, ठीक है, ये याद रखनी है तुम्हें। नेक्स्ट हम इसमें देखें कि बैक्टीरियोसाइडल कौन सी है बच्चों। बैक्टीरियोसाइडल की बात करें जो जीवाणु को नष्ट करती हैं वो कौन कौन सी हैं? वो पहला sulpha plus trimethoprim, sulpha plus trimethoprim, ये क्या है? ये औषधि है। कैसे? अगर सल्फा ड्रग को अकेले दोगे तो बैक्टीरियोस्टेटिक का काम करेगी, ट्राईमेथोप्रिम को अकेले दोगे तो बैक्टीरियोस्टेटिक का काम करेगी। अगर इन दोनों को साथ में मिला के दे दिया कॉम्बिनेशन में, सल्फा प्लस ट्राईमेथोप्रिम का कॉम्बिनेशन में अगर इनको दोनों को एक साथ दे दिया तो ये दोनों मिलके जो है वो बैक्टीरियो किसका काम करते हैं? बैक्टीरियोसाइडल का काम करते हैं, ठीक है। तो पहली हो गई। दूसरी, दूसरी हम इधर लिखेंगे, यहाँ आएगी नहीं, नेक्स्ट पेज पे लिखते हैं इस साइड। दूसरी है अमाइनोग्लाइकोसाइड्स। कौन सी हैं? अमाइनोग्लाइकोसाइड्स। कौन सी हैं? अमाइनोग्लाइकोसाइड्स, है ना। अमाइ अमाइनोग्लाइकोसाइड्स जो हैं ये एंटीबायोटिक का एक ग्रुप है। क्या है? ग्रुप। अमाइनोग्लाइकोसाइड्स में तीन ग्रुप हैं। एक है इसमें नैरो स्पेक्ट्रम, कौन सा है? नैरो स्पेक्ट्रम अमाइनोग्लाइकोसाइड्स। क्या है? अमाइनोग्लाइकोसाइड्स, ठीक है। नैरो स्पेक्ट्रम अमाइनोग्लाइकोसाइड्स में दो औषधि आती हैं, एक आती है स्ट्रेप्टोमाइसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन और एक आती है डाईहाइड्रोस्ट्रेप्टोमाइसिन, डाईहाइड्रोस्ट्रेप्टोमाइसिन। दूसरा ग्रुप है अमाइनोग्लाइकोलाइड्स का broad spectrum, broad spectrum aminoglycosides. क्या है? Broad spectrum aminoglycosides. Broad spectrum aminoglycosides में बच्चों दो औषधि आती हैं, नियोमाइसिन, नियोमाइसिन और एक आती है कानामाइसिन। कौन सी? कानामाइसिन। और एक तीसरा है extended spectrum aminoglycosides, extended spectrum aminoglycosides, ठीक है। और एक्सटेंडेड स्पेक्ट्रम अमाइनोग्लाइकोसाइड्स में आती है जेंटामाइसिन और अमिकासिन। कौन सी? जेंटामाइसिन और अमिकासिन। तो ये सारी जो मैंने लिखी है ये क्या है? ये अमाइनोग्लाइकोसाइड्स हैं। ये एंटीबायोटिकों का एक समूह है, कौन सा? अमाइनोग्लाइकोलाइड्स समूह, ऐसे बोल सकते हैं इसको, अमाइनोग्लाइकोलाइड्स समूह, पूरा समूह जो है ये पूरा परिवार है कौन सी औषधियों का? अमाइनोग्लाइकोलाइड्स का। ये तीन भागों में, नैरो स्पेक्ट्रम, ब्रॉड स्पेक्ट्रम और एक्सटेंडेड। नैरो में स्ट्रेप्टोमाइसिन, डाइस्ट्रेप्टोमाइसिन, ब्रॉड स्पेक्ट्रम में नियोमाइसिन, कानामाइसिन, एक्सटेंडेड स्पेक्ट्रम में जेंटामाइसिन और अमिकासिन। क्लियर है? ये इनका पूरा समूह है। तो हमने बैक्टीरियोसाइडल पढ़ रहे हैं, वे एंटीबायोटिक्स जो जीवाणुओं को नष्ट करती हैं बैक्टीरियोसाइडल कहलाती हैं, जिसमें सल्फा प्लस ट्राइमेथोप्रिम पहला हुआ, दूसरा अमाइनोग्लाइकोलाइट समूह, अमाइनोग्लाइकोसाइड समूह बहुत बड़ा है जिसमें तीन भाग है, narrow spectrum, broad spectrum, extended spectrum. उसके बाद और भी हैं बच्चों, हैं हाँ, तो तू <clears throat> उसके बाद तीसरा एग्जाम्पल, ठीक है, बैक्टीरियोसाइडल का तीसरा है बीटा लैक्टम। क्या है? बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स समूह, ये भी एक समूह है, बीटा लैक्टम समूह। क्या बोलते हैं? बीटा लैक्टम समूह बोलते हैं। और इसमें कौन कौन सी आती हैं? इसमें आती है पेनिसिलिन। कौन सी आती है बच्चों? पेनिसिलिन, सिफेलोस्पोरिन, और कौन सी आती है? सिफेलोस्पोरिन, और एक आती है मोनोबैक्टम। कौन सी है? मोनोबैक्टम। तो ये पूरा समूह हो गया। ये भी सारी औषधि कैसी हैं? बैक्टीरियोसाइडल, जीवाणु को नष्ट करती हैं। कौन सा समूह है? बीटा लैक्टम समूह। बीटा लैक्टम में तीन आती हैं, पेनिसिलिन, सेफेलोस्पोरिन, मोनोबैक्टम। चौथा है क्विनोलोन्स। कौन सा? क्विनोलोन्स समूह। क्विनोलोन समूह हमने अभी पढ़ा था। क्विनोलोन समूह में आती हैं इनरोफ्लॉक्सासिन। कौन सी? इनरोफ्लॉक्सासिन, और आती हैं सिप्रोफ्लॉक्सासिन। कौन सी? इनरोफ्लॉक्सासिन और सिप्रोफ्लॉक्सासिन। तो ये भी कैसी हैं? ये भी, ये भी बच्चों बैक्टीरियोसाइडल हैं। कैसी हैं? बैक्टीरियोसाइडल हैं, ठीक है। <clears throat> तो ये भी बैक्टीरियोसाइडल हो गई। नेक्स्ट बेसिट्रासिन, एक एंटीबायोटिक है बेसिट्रासिन, और एक है पॉलीमिक्सिन। कौन सी है? पॉलीमिक्सिन। ये भी क्या है? ये भी बैक्टीरियोसाइडल है। सर ये तो बहुत हो गई, समझ भी नहीं आ रहा क्या हो गया है, समझ में नहीं आ रहा, दोबारा देखेंगे आएगा समझ में। बैक्टीरियोस्टैटिक एंटीबायोटिक और बैक्टीरियोसाइडल, जो जीवाणु की वृद्धि को रोकती हैं सर वो तो बैक्टीरियोस्टेटिक है, जो जीवाणु को मारती हैं वो साइडल है। अब स्टैटिक कौन कौन सी हैं? Sulpha drug, trimethoprim, tetracycline, chloramphenicol, erythromycin, lincomycin, tylosin, ठीक है, ये बैक्टीरियोस्टेटिक हैं। याद तो करनी पड़ेंगी भाई, दो तीन बार पढ़ोगे याद हो जाएंगी अपने आप, तीन बार पढ़ोगे ऑटोमेटिक याद हो जाएंगी। बैक्टीरियोसाइडल कौन सी है? सल्फा प्लस ट्राईमेथोप्रिम को अगर कॉम्बिनेशन में दोगे तो बैक्टीरियोसाइडल का काम करती है। अमाइनोग्लाइकोलाइड समूह तीन भागों में बांटते हैं, narrow spectrum, broad spectrum, extended. Narrow में स्ट्रेप्टोमाइसिन, डाईहाइड्रोस्ट्रेप्टोमाइसिन।
ब्रॉड स्पेक्ट्रम में नियोमाइसिन, कानामाइसिन और एक्सटेंडेड स्पेक्ट्रम में जेंटामाइसिन, अमिकामाइ अमिकासिन। बीटा लैक्टम समूह, बीटा लैक्टम में पेनिसिलिन, सिफेलोस्पोरिन, मोनोबैक्टम और किनोलोन्स में इनरोफ्लॉक्सासिन, सिफ्रोफ्लॉक्सासिन, बेसिट्रासिन और पॉलीमिक्सिन, ये अलग से हैं। ये सारी जो हैं वो बैक्टीरियोसाइडल हैं। कैसी बच्चों? बैक्टीरियोसाइडल। कुछ नहीं है, दो तीन बार पढ़ोगे बिल्कुल क्लियर। या फिर इधर की याद कर लो, बैक्टीरियोस्टैटिक। बैक्टीरियोस्टैटिक के बाद जितनी बची वो सारी कैसी हैं? बैक्टीरियोसाइडल है। वो क्या पूछेगा, निम्न में से बैक्टीरियोस्टैटिक कौन सी है? तो बैक्टीरियोस्टैटिक तुम्हें याद है, तो बाकी सब, या पूछेगा निम्न में से बैक्टीरियोसाइडल कौन सी है, तो बैक्टीरियोस्टैटिक तो तुम्हें पता है ये स्टैटिक है, बाकी सारी बची वो साइडल ही होंगी। क्लियर? हाँ, तो कैसे भी है तुम्हें दो तीन बार पढ़ोगे तो ये याद हो जाएंगी, चार पांच ही नाम तो है यार। हाँ, नेक्स्ट है बच्चों दो एंटीबायोटिक्स के प्रभाव। जब बीमारी गंभीर होती है, कैसी गंभीर, तो हम क्या करते हैं, डबल एंटीबायोटिक्स लगाते हैं। ठीक है, कि जब संक्रमण कैसा होता है, सीवियर इन्फेक्शन होता है, सीवियर मतलब फेफड़े भी खराब है, बुखार भी है, किडनी भी खराब है, तो सीवियर इन्फेक्शन है, जगह जगह बीमारी है, तो एक एंटीबायोटिक्स से काम नहीं चलता कभी कभी, तो हम क्या करते हैं, डबल एंटीबायोटिक्स का उपयोग करते हैं उपचार में। तो जब डबल एंटीबायोटिक्स, दो एंटीबायोटिक्स लगाते हैं तो ध्यान रखना चाहिए हमें, क्योंकि दो एंटीबायोटिक्स के कई सारे इफेक्ट पड़ते हैं। तो दो एंटीबायोटिक के क्या प्रभाव है, दो एंटीबायोटिक के प्रभाव देखेंगे बच्चों। पहला प्रभाव है एडिटिव इफेक्ट, दूसरा है सिनर्जेटिक इफेक्ट, कौन सा है, सिनर्जिस्टिक इफेक्ट, और तीसरा है antagonistic effect. Additive effect, synergistic effect और एंटागोनिस्टिक इफेक्ट। एडिटिव इफेक्ट मतलब क्या है कि दो एंटीबायोटिक तुमने ली हैं, कैसी ली हैं, दो एंटीबायोटिक ली हैं, कौन कौन सी, एक तुमने ली बैक्टीरियो स्टैटिक, कौन सी ली, बैक्टीरियोस्टैटिक, और उसके साथ दूसरी एंटीबायोटिक लगाई तुमने कौन सी, बैक्टीरियोस्टैटिक। मतलब मतलब तुमने दो एंटीबायोटिक ली हैं, दो एंटीबायोटिक एक साथ लगा रहे हैं, और दोनों एंटीबायोटिक तुमने कौन सी ली हैं, दोनों ही एंटीबायोटिक बैक्टीरियोस्टैटिक्स में से, एक तुमने सल्फा ले ली और एक तुमने टेट्रासाइक्लिन ले ली, है ना, या क्लोरमफेनिकॉल, ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन, ठीक है, कोई सी भी ले ली। तो दोनों एंटीबायोटिक तुमने कैसी ली हैं जो पशु को लगा रहे हो, दोनों बैक्टीरियोस्टैटिक हैं। बैक्टीरियोस्टैटिक के साथ ही क्या लगा रहे हो, दूसरी एंटीबायोटिक जो है बैक्टीरियोस्टैटिक लगा रहे हो। तो क्या इफेक्ट होगा, मान के चलो ये बीमारी को सही करती है एक, और ये बीमारी को सही करती है एक, तो इसका मतलब दो बीमारियां सही होंगी। ठीक है, मतलब इसका काम एक है, ये एक रोटी खाती है, ये एक रोटी खाती है, ठीक है, दोनों मिलके दो रोटी खाएंगी, सिंपल है। तो इसको मतलब एडिटिव में इफेक्ट, मतलब जुड़ रहा है इनका इफेक्ट, वो एक भी, वो इतना काम कर रही है, वो इतना कर रही है, दोनों मिलके इतना कर देंगी, सिंपल सा काम है। मैं एक खा, एक रोटी खाता हूँ, मेरा दोस्त एक खाता है, दोनों मिलके कितने खाएंगे? तो दोनों मिलके दो खाएंगे, तो एक एक खाते हैं हम। तो वो इफेक्ट क्या कहलाएगा? Additive effect. सिनर्जिस्टिक इफेक्ट, ये मज़ेदार है, ये देखना भाई। सिनर्जिस्टिक इफेक्ट क्या होता है कि जब हम बैक्टीरियोस्टैटिक, बैक्टीरियोसाइडल ले रहे हैं, क्या ले रहे हैं? बैक्टीरियोसाइडल के साथ बैक्टीरियोसाइडल ले रहे हैं। एक औषधि हमने बैक्टीरियोसाइडल ली और दूसरी भी हमने कौन सी ली? बैक्टीरियोसाइडल, और दोनों को एक साथ पशु में लगा रहे हैं। हमने इनमें से ली है, ये सारी कैसी हैं? बैक्टीरियोसाइडल हैं। इनमें से हमने कोई एक स्ट्रेप्टोमाइसिन ले ली, एक जेंटामाइसिन ले ली, या कोई पेनिसिलिन के साथ एनरोफ्लॉक्सासिन ले ली। जब हम बैक्टीरियोसाइडल के साथ बैक्टीरियोसाइडल लगाते हैं, हैं, तो ये बीमारी को सही करती है एक, किसको? ये बीमारी को सही करती है एक को, तो एक, और ये बीमारी को सही करती है एक को। लेकिन दोनों मिलके कितनी बीमारी को सही करेंगे? तीन बीमारियों को। कितनी को? तीन को। मैं एक रोटी खाता हूं, मेरा दोस्त एक रोटी खाता है, लेकिन जब हम साथ में खाते हैं तो तीन रोटी खाते हैं। आई बात समझ में? क्यों? तुम्हें पता है ना, जब साथ में खाना खाने बैठते हैं, अकेले खाते हैं तो तीन चार खाई जाती है, साथ में बैठते हैं ना लड़के खाना खाने, तो इतनी भी हो ना साफ समझ में ही नहीं आता है। हाँ, तो ये एक बीमारी को मार रही है, ये एक को मार रही है, लेकिन जब दो साथ में दी जाती हैं तो ये तीन बीमारी के बराबर काम करती है, तीन बीमारी को सही कर सकती है। तो इसको बोलते हैं सिनर्जिस्टिक इफेक्ट। ठीक है, एक आदमी अकेला रोटी खाता है, दूसरा अकेला, लेकिन बैठ के ये तीन खा सकते हैं। इसमें क्या हो रहा है? इसमें कुछ नहीं हो रहा है, साथ में भी एक एक करते हैं और अलग अलग करेंगे तब भी उतना ही काम करते हैं। ये उससे भी ज़्यादा माने जा रहा है। एंटागोनिस्टिक इफेक्ट क्या होता है? तो देखो भाई, एंटागोनिस्टिक इफेक्ट क्या है? एंटागोनिस्टिक इफेक्ट कब होता है? जब तुमने एक पशु में एक एंटीबायोटिक तो लगाई, कौन सी? बैक्टीरियोस्टैटिक, एक बैक्टीरियोस्टैटिक लगा दी और दूसरी लगा दी कौन सी? बैक्टीरियोसाइडल। कौन सी लगा दी? बैक्टीरियोसाइडल। तब क्या होगा? एक तो बैक्टीरियोस्टैटिक लगा दी और एक बैक्टीरियोसाइडल। जैसे जैसे देखो, एक तो तुम तुमने इसमें से ले ली कोई सी, है टेट्रा सल्फा ले ली या टेट्रासाइक्लिन, ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन ले ली, और एक तुमने इधर से कोई ले ली, है ना, पेनिसिलिन ले ली, और तुम इन दोनों को लगा रहे हो पशु के अंदर। क्या लगा रहे हो? इन दोनों को लगा रहे हो। तो एक तो बैक्टीरियोस्टैटिक है और दूसरी कौन सी है? बैक्टीरियोसाइडल। एक तो जीवाणुओं की वृद्धि को रोकती है और एक जीवाणु को मारती है। जब इन दोनों को साथ में लगाते हो तो क्या होगा? तो बहुत मज़ेदार चीज़ होगी। ये बीमारी को मारती है एक प्लस ये बीमारी को मारती है एक, दोनों मिलके बीमारी को मारेंगी जीरो।
मैं रोटी खाता हूँ एक, एक मेरा दुश्मन है वो रोटी खाता है एक, और दोनों हमको पास में बैठा दिया खाना खाओ, तो ना तो मैं खा रहा हूँ ना वो खा रहा है, क्योंकि मेरे को गुस्सा आ रहा है ये क्यों खा रहा है, और उसको गुस्सा आ रहा है ये मेरे साथ क्यों खा रहा है, तो दोनों मिलके खाए ही नहीं कुछ। बैक्टीरियोस्टैटिक एक बीमारी को मारती है, बैक्टीरियोसाइडल एक बीमारी को मारती है, दोनों मिल के अलग लगा दी पशु के तो खराब, कोई मतलब ही नहीं है, कोई काम नहीं करेगी। तो याद रखना कभी बैक्टीरियोस्टैटिक के साथ बैक्टीरियोसाइडल औषधि नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि दोनों का इफेक्ट जो है एंटागोनिस्ट एक दूसरे के अपोजिट होता है, वो बिल्कुल भी काम नहीं करेंगी। कोई दिक्कत? और दो एंटीबायोटिक को जब एक साथ लगाते हैं तो तीन इफेक्ट हो सकते हैं। एक तो एडिटिव जिसमें एक प्लस एक दो होता है, सिनर्जिस्टिक जिसमें ज़्यादा काम करती हैं दोनों मिलके, अगर साइडल साइडल को लगाएंगे तो सिनर्जिस्टिक इफेक्ट, स्टैटिक स्टैटिक को लगाएंगे तो एडिटिव इफेक्ट, और एक स्टैटिक और एक साइडल को लगा दिया तो एंटागोनिस्टिक इफेक्ट है, कोई काम ही नहीं करेंगी वो। कोई दिक्कत भाई इसमें? हाँ, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट देखते हैं, ठीक है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट पढ़ेंगे आगे की क्लास में। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।